क्यों इतनी बहुत गंभीर बीमारियाँ अब पिछले इन 10-15 सालों में इतना तेज़ी से क्यों बढ़ रही है? जैसे डायबिटीज़, पहले डायबिटीज़ शहर में बहुत बड़े-बड़े लोगों को होता था। आज किसी भी गांव में आप चले जाइए, जो बहुत छोटे-छोटे गांव हैं, वहाँ पे भी हर दूसरे तीसरे घर में एक लोगों को डायबिटीज़ हो रहा है। इसके साथ में मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, लोगों को बहुत ज़्यादा बीपी का प्रॉब्लम बढ़ रहा है। आप लोगों ने अभी लगातार वीडियोस में भी देखे होंगे कि कितने लोगों को इंस्टेंट हार्ट अटैक आ जा रहा है। कोई नाच रहा है हार्ट अटैक आ गया, कोई दौड़ रहा है हार्ट अटैक आ गया, कोई शादी में बैठे हैं हार्ट अटैक आ गया, कोई ऑफिस में बैठे हैं हार्ट अटैक आ गया। पहले इतने नहीं थे, अब क्यों इतनी बढ़ रही है? कारण क्या है? क्यों इतने सारे लोगों को इतनी अलग-अलग तकलीफें और, और कितने प्रकार के अलग-अलग प्रॉब्लम्स हैं, बढ़ती जा रही है? देखो, ऐसा है कि पिछले कुछ सालों में लोगों के खान-पान में एक अजीब सा और अलग तरीके का बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ। पूरी जीवन पे बीमारियों का जो लेना देना है वो आपके अपने लाइफस्टाइल है। आप किस तरीके की चीज़ों को खा पी रहे हैं, इसका बहुत बड़ा आपके जीवन में उसका प्रभाव है। और फिर बहुत आपके जो माता-पिता हैं, अगर आप गर्भकाल में हैं और उसके दौरान आपकी माँ किस टाइप के खान-पान को कर रहे हैं, उसका भी इम्पैक्ट उन बच्चों के ऊपर आ रहा है। तो ये पिछले कुछ सालों में, पिछले 20-25 सालों में ये बहुत तेज़ी से बदलाव हुए। एक तो बहुत बड़ी मात्रा में लोगों ने जंक फूड को खाना शुरू किया, मैदा से बने हुए चीज़ों को खाना शुरू किया। वो एक से बढ़कर एक अलग-अलग लोगों ने स्वाद और टेस्ट के चक्कर में चीज़ों को खाना शुरू किया और यही जो चीज़ें हैं ये आपका कोई कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहा है। कोलेस्ट्रॉल भी बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को बढ़ रहा है और ये कोलेस्ट्रॉल का सबसे बड़ा कारण है हार्ट अटैक, कोलेस्ट्रॉल का सबसे बड़ा कारण है आपका डायबिटीज़। तो ये इस टाइप के बहुत सारे चीज़ें आपकी खान-पान के कारण से बढ़ रहा है, क्योंकि आपने अपने पूरे खान-पान को बदला है। इसके अलावा अपने शयन जागरण में भी बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ है। अगर पूर्व के समय को अगर आप देखें तो लोग जो है 6-7 बजे भोजन कर लेते थे और 9 बजे तक सब सो जाते थे, सब 4-5 बजे उठ कर जाते थे और पूरे सब लोग काम में लग जाते थे। अब पूरा जस्ट उल्टा हो गया, लोग उठते हैं 9 बजे 10 बजे, सोते हैं रात को 12 बजे 1 बजे 2 बजे और रात का खाना खाते हैं। अब रात को 10 बजे 11 बजे लोग 12 बजे तक नाइट का डिनर कर रहे हैं।
जैसे कि आप लोगों ने सुना भी होगा, आयुर्वेदा में कहा जाता है कि रात को जो पाचन क्षमता है वो कम हो जाती है, जो प्रचलन, जो अपनी भोजन डाइजेशन के जो सिस्टम है वो कमज़ोर होती है रात को, और लोग यहीं पे उल्टा खान पान करते हैं, रात को बहुत दबा के भोजन कर रहे हैं और मैक्सिमम मात्रा में भोजन कर रहे हैं। ये जो चीज़ें हैं ये आपके पूरी स्वास्थ्य को बिगाड़ रही है। तो अगर आप ये चाहते हो कि लॉन्ग टाइम तक आपको कोई डायबिटीज़ ना हो, लॉन्ग टाइम तक आप कभी मोटापा का शिकार ना हो, आपको बीपी का शिकार ना हो, किसी दूसरे अन्य आप किसी घातक बीमारी से ना जूझें, तो आपको अपने जीवन में ना खान पान को बहुत सिंपल करना पड़ेगा। अगर आप सात्विक खान पान कर रहे हैं, लिमिट में खान पान कर रहे हैं, टाइमिंग में खान पान कर रहे हैं, टाइमिंग में अगर आप सो रहे हैं, तो आप ये पक्का मान के चलिए कि आप ना आपको कोई डायबिटीज़ होगी, ना आपको ओबेसिटी का प्रॉब्लम होगा, ना आपको जो है हार्ट अटैक होगी। आप अपने पूरे जीवन को स्वस्थ तरीके से पूरे अपनी उम्र तक, 80 साल तक, 90 साल तक बिल्कुल आप जिएंगे। बस थोड़ी सी जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ इनका आप ध्यान रखें कि अपना जो खान पान है उस पर थोड़ी सी मात्रा आप मैदा वाले जो चीज़ें हैं, जो मोमोज़ बन रहा है, बर्गर है, पिज्ज़ा है, या जितनी तरीके के आजकल मार्केट में जंक फूड्स आ रहे हैं, इनको आप पूरी तरह से अवॉइड कर दो। कभी कभार महीने में एक आध बार खाया भी तो थोड़ी बहुत खा लिया टेस्ट के लिए, अगर आपको थोड़ी बहुत, अब ऐसा नहीं कि उसको पेट भर आप खा रहे हैं। इसके अलावा आप कोशिश कर सकें तो सात्विक खान पान की तरफ ज़्यादा बढ़ें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप मांस और दुनिया भर के चीज़ों को, अल्कोहल, दारू, ड्रिंक जितना भी आप करेंगे ना, ये सब कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के घातक ही हैं। देखो, प्रकृति में इतने प्रकार के हमारे यहाँ फ्रूट्स बने हैं, इतने प्रकार के वेजिटेबल सब्जियां बनी हैं, जिसमें एक से बढ़कर एक सब्जियां हैं। जो अच्छी चीज़ें हैं उनको अगर आप खाएंगे तो निश्चित रूप से आप लॉन्ग टाइम तक स्वस्थ रहेंगे। तो अपने खान पान को पूरी तरह से आप चेंज करें, उसको बदलाव करें, अच्छे खान पान को लीजिए। इसके अलावा सोने जागने में भी आप ज़रूर अपने आप को परिवर्तित करें। कोशिश करें कि रात को 10 से 11 बजे तक अपना एक लाइम टाइम सीमित कर दें और फिर मॉर्निंग में आप जो है 5 से 6, साढ़े छः बजे तक जग जाएं, इसको करें। और साथ में मॉर्निंग और इवनिंग वॉक एक एक घंटे का ज़रूर करें। इससे आप जो है किसी भी बड़ी से बड़ी घातक बीमारियों से बच के रहेंगे और लॉन्ग टाइम तक आप स्वस्थ रहेंगे। और देखो, ऐसा है कि सारे स्वास्थ्य आपका अच्छा है तो पूरी जीवन अच्छा है। आप आईसीयू में पड़े हैं तो कौन सा धन, कौन सा पद, कौन सा प्रतिष्ठा कोई काम नहीं आने वाली है। कहते हैं कि स्वस्थ शरीर में ही भगवान का वास करता है।
आप ऐसा समझ लीजिए कि सारे सुख, सारा आनंद आपका शरीर अच्छा है तो है। आपके पास खाने के लिए सब कुछ है, लेकिन आपको डायबिटीज़ हो गई है, अब क्या मतलब का वो सारा धन पद प्रतिष्ठा, बताइए ना। आप इतने मोटे हो गए हैं, थोड़ा सा अगर आप खाएंगे तो आप और मोटे हो जाएंगे। अब क्या मतलब का बताइए सारा धन और सारे चीज़ें। अब आपका इतना कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है कि आप कोई भी चीज़ें नहीं खा सकते हो, तो क्या मतलब का सारा धन पद प्रतिष्ठा। तो देखो ऐसा है कि आप अगर लॉन्ग टाइम तक स्वस्थ चलना चाहते हो, लॉन्ग टाइम तक अच्छा चलना चाहते हो, तो आपको आज से ही अपनी चीज़ों का शुरुआत करना पड़ेगा और यही शुरुआत आपको निश्चित रूप से अच्छे स्वास्थ्य आपको प्रदान करेगा। और स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का वास होता है और स्वस्थ मन के साथ आप स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.